दोस्तों नमस्कार, अनोखा ज्ञान यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों जरा सोचिए, अगर आप कहीं घूमने जाए और अचानक आपको कुछ ऐसा मिल जाए जिससे आप करोड़पति बन जाए। लेकिन आज हम इस वीडियो में आपको किसी खजाने के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि बात कर रहे हैं कुछ ऐसे जानवरों के बारे में जिनकी कीमत लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में होती है और इन्हें पालने वाले लोग इन्हें लाखों करोड़ों में खरीदते भी हैं। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दुनिया के कुछ सबसे महंगे जानवरों के बारे में जो आपको करोड़पति भी बना सकते हैं। इससे पहले दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel अनोखा ज्ञान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों बात करते हैं ब्लैक काकटू की। दोस्तों यह एक बहुत ही रेयर और expensive पक्षी है जो नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया, वेनेजुएला और न्यू गिनिया और इसके आसपास के द्वीपों में पाया जाता है। लेकिन इस पक्षी की सबसे पुरानी प्रजाति ऑस्ट्रेलिया में ही पाई जाती है। दोस्तों बहुत प्यारे और मनमौजी होते हैं, लेकिन अगर आप इन्हें तंग करते हैं तो इसका पूरा चेहरा गुस्से से लाल हो जाता है और तंग करने वाले लोगों का यह चेहरा कभी नहीं भूलता और अपना बदला जरूर लेता है। दोस्तों इस पक्षी को पिंजरे में रखना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि ये अपने दांतों से पिंजरे को काट देता है और इस पक्षी को अखरोट खाना बहुत पसंद है, परंतु इसका जीवन बहुत ही छोटा होता है जिस वजह से ज़्यादा नहीं जी पाते। इस पक्षी की संख्या भी बहुत कम है जिस वजह से ब्लैक काकटू की कीमत करीब 12 लाख रुपए आंकी गई है। दोस्तों बात करते हैं एरोवाना ड्रैगन फिश की। दोस्तों ये पृथ्वी पर पाई जाने वाली दुनिया की सबसे पुरानी मछलियों में से एक है जिसे एशियन एरोवाना के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ये डायनासोर के समय से पृथ्वी पर मौजूद है और इस प्रजाति की कई मछलियों की कीमत बहुत ज़्यादा होती है, जैसे इस रेड एरोवाना ड्रैगन फिश की कीमत 10,000 अमेरिकी डॉलर है। दोस्तों इस मछली को खरीदना और बेचना भी लिमिटेड है और यह प्रजाति विलुप्त होने के कगार पर है, जिस वजह से मछलियों में माइक्रोचिप भी लगाई जाती है जिससे इन मछलियों के बारे में पूरी जानकारी रखी जा सके और इन मछलियों को पालने के लिए इसके मालिक के पास एक खास तरह का सर्टिफिकेट होना भी ज़रूरी है। दोस्तों बात करते हैं रेनबो टैक्सन की। दोस्तों यह पक्षी देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसकी गर्दन में पीले पंख होते हैं जो हमेशा चमकते रहते हैं और इनकी आवाज़ मेंढक की तरह होती है। इनकी खूबसूरती की वजह से लोग इन्हें पालना पसंद करते हैं। यह पक्षी प्रकृति की खूबसूरत then है और ज़्यादातर फलों को खाना पसंद करते हैं, लेकिन कई बार यह कीड़े मकोड़े, छोटे मेंढक ऐसे कई जीवों को अपना शिकार बनाते हैं। दोस्तों टैक्सन साउथ मैक्सिको से लेकर वेनेजुएला और कोलंबिया के ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल जंगल में पाए जाते हैं और इनकी कीमत लगभग 30 लाख रुपए है। दोस्तों बात करते हैं अरब हॉर्सेस की। दोस्तों अगर आप अरब हॉर्सेस के बारे में नहीं जानते तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यह दुनिया की सबसे पुरानी और पॉपुलर प्रजाति है जिन्हें हॉर्स राइडिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अरेबियन हॉर्स अपनी खूबसूरती के लिए और तेज़ रफ्तार की वजह से जाने जाते हैं। ये घोड़े बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं जिस वजह से अक्सर इन्हें फिल्म की शूटिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन इन्हें खरीदना इतना सस्ता नहीं होता क्योंकि इस प्रजाति के घोड़े 20 लाख से 25 लाख की कीमत में बेचे जाते हैं।
और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि दुनिया के सबसे महंगे अरेबियन घोड़े का नाम पेड्रोन था, जिसे 1984 में 11 मिलियन डॉलर यानी कि 79 करोड़ में बेचा गया था। दोस्तों बात करते हैं आयम कैमनी की। दोस्तों इंडोनेशिया में पाई जाने वाली बहुत रेयर प्रजाति है जिसका नाम आयम कैमनी है। इस मुर्गे का पूरा शरीर काला होता है और इनके पैरों से लेकर गर्दन तक ये काले रंग के रंगे होते हैं। यहाँ तक इस मुर्गे के अंदर के अंग भी काले ही होते हैं। ऐसा इनके खून में मिलने वाले एक दुर्लभ जीन के कारण है, जिसे हाइपर पिगमेंटेशन के नाम से जाना जाता है। दोस्तों इस प्रजाति के मुर्गे बहुत असामान्य और दुर्लभ होते हैं, जिस वजह से इंडोनेशिया में इनकी कीमत $200 है और कई देशों में इनकी कीमत हजारों डॉलर तक भी पहुंच जाती है। इसी अनोखी वजह से इस मुर्गे को यूएस में $2,500 यानी कि 1,80,000 रुपये में बेचा गया है। दोस्तों उम्मीद है कि आपको वीडियो और इसमें दी गई जानकारी दोनों ही पसंद आई होगी। पसंद आई है तो उसे लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों को भी शेयर करें। मिलते हैं एक और नए एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।